अनार खाना सबनु पसंद हुन्दा है जैसनल सरीर दियां कई बिमारियां दूर किती हैं जा सक्दियां हन अनार दे दाने अते ज़्दा जूस दो में सेतली बहुत फाइदे मंद हन अनार फाइबर बिटामन के सी अते बी आयरन पटाशियम गुना नल परपूर हुन्दा है अनार दी रुजाना बर तो कारनाल सरीर विच्चो खून दी कमी दूर हो जन्दी है इस तो इलावा अनार खान नल पक्खवी लग दी है अते सरीर दियां सांक मजोरियां भी दूर हो जन्दी हन इन्हाई नई अनर खाण नाल हूर भी बहुत सारे फैदे हुंदे हैं जिन्ना वारे अद्धत होन्हों ऊसी दस्तांगे नंबर सचूगर दे मृथजा ले शूगर दे मृथजा नो लगदा है कि अनर योच शूगर हुण कारन इस्दा सेवन नहीं करना चाहिदा पर अनार नालो जादा शुगर ऐस दे जूस विच होंदी है ऐसलोई डॉक्टर शुगर दे रोगयानो अनार दी बजाए उस नल त्यार किते गे जूस नो कट पीन दी सला दिन दे हन नमबर दो देल दे मरीज जाले फाइदे मंद अनार खान नाल जाएस दा जूस पीना बलड सर्कुलेशन ठीक रहनदा है इस नल देल दे रोग ते देल नो पैन वाली दोरी दा ख़तरा कट हो जानदा है जेकर तुसी देल दे मरीज हो ते इस दी रोजाना बारतो करना तो अनू और भी बहुत सारे फाइदे होनगे नमबर त्यन मटापा करे काबू अनार खान जा रोजाना इस दा एक गलास जूस पीन नाल कमर दी चर्बी नो कट कीता जा सकदा है इस दी सेवन नाल पार वी काबू विच रेंदा है नमबर चाट कैंसर तो बचा अनार विच जहे गौन हुंदी हन जो स्रीर विच कैंसर सैल्ज नू बद न तो रोख दे हन जिनना लोग कानू कैंसर है उन न ले इस दा जूस पीना चाही दा है एसनल सिरीर वेच PPSC एदा पद्र काट जन्दा है जेसनल कैंसर ना लड़न दी मद्द मिलधी है जोड़ा वेच दर्द तो राहत अनार दे रस्ती ज्राण ना वरतो करनल माश पेशियां हड्डियां जोड़ा दे दर्द तो राहत मिलधी है जिन्ना लोकानों अक्सर जोड़ां विच दर्द दी शकायत रहंदी है, उन्ना नू डक्टर वी अनार खान दी सला दिन्दी हैन। नंबर पांच, खोन दे ठक्के बनना, अनार दा सेवन खोन नू पतला बनोंदा है, जैसनल खोन दे ठक्के नहीं पनदी, इस तों लावाईस दा किसे वी रूपच सेवन, सरीर वेच का खोन दी कमीनू पूरा करदा है। नंबर चे, एंटी एजिंग कोन, अनार वीच ज्यादा मत्रा वीच बिटाम्मन ए, इ, अते सी हुंदा है, जैसनल बादी उमर दी समस्या दूर रहन दी है। रिजाना इस दा सेवन कारना, चमणी दियां रिखामा आते चोड़ियां नू रोकन वीच मद्धत मिल दी है। नंबर साथ, गर्व आवास्ता वीच फाइदे मन्द। इस वीच बिटाम्मन मीनरल जाते फाली के ऐसल मजूद हुंदा है। जो के गर्व विच पालरे बच्चे ते माली फाइदे मन्द है। केलस्ट्रोल लेवर नू करें कंट्रोल। अनार खानना स्रीर विच केलस्ट्रोल लेवर नहीं बद्धा, टेंशन तो दूर रिंखदा है। जेकर तो हन्वी दाफ्त्री कमा कारन अक्सरत नाजा टेंशन रहें दी है, तर जानना अनार खान दी आदत पाओ। आडू दी बरतो करना होन वाली फाइदी। नमबर एक, पार नू कंट्रोल च रखदा है। जेकर तुसी पार नू कंट्रोल करना चांदे हों, ता हर रोज आडू खाओ। क्योंकि इस विच एक कैलरी कट हुंदी है, आडू खानना स्रीर नू उर्जा मिल दी है। जेकर तुसी इसनू नाश्ते विच खांदे हों, ता तो हनू द पैर दे खाने तक कुछ भी खांदी जुरूरत नहीं पैंदी। पोखदी कमी भी पार नू यंतर विच रख दी है। नमबर दो, अम्यून सिस्टम नू बदाउं दी है। आडू बिटामन सी नल पर पूरू हुंदे हैं, जो स्रीर वेच एंटियोक्सिडेंटां दा कम कर दे हैं। जैसनल अम्यून सिस्टम मजबूत हुंदा है, अते नुकसान दे रोग स्रीर तो दूरें दे हैं। यसले इ नमबर दो, शोटी तो शोटी वड़ी तो वड़ी समस्या तो बचौन दा कम करें। नमबर त्यन, अक्खांदी रोशनी बदाउं वेच करें मादद। आडू वेच बिटामन एवी मजूद हुंदा है, जो अक्खांदी रेटीन नानू तंदर उस्त रखदा है। इस तो यस नू अपनी खराक वेच शामल रुखू। नमबर चार, किड़नी लई फाइदे मंद। जे करतो हनो किड़नी समंदी कोई समस्या है, ता आडू दा सेवन इर जरूर करू। क्योंकि यस वेच पटाशय मुहंदा है, जो किड़नी नू तांदर उस्त रखदा है, ये तो ये जिगर विचो जहरीले पदार्थवार कड़न वेच मद्द करदा है, जो पेट दियां समस्या मानू भी दूर रखदा है, इस दे ताजे पत्यां दा जूस लेके पीन नाल, पेट दे कीडे मकोडे भी मर जन दी हन। नमबर पंच, अनीमिया तो राहत, जे कर तुसी अन दे करदा है, नमबर शे, खोन दी कमी, जे कर तो हनू खोन दी कमी, जा अनीमिया दी समस्या है, ता अपनी डाइट वेच आडू शामल करो, क्योंकि ये सवेच आयरन पर पूर मातरा वेच हुंदा है, ये स्रीर वेच मजूद रेड बलड सेल्स दी मातरा नो बदांगे, अ नमबर सत्थ हड्डीया मजबूत करे, आडू वेच्पितामन सी अते कार्बोड हाईड्रेट हुंदा है, जैसनल हड्डीया मजबूत हते दंद मजबूत हुंदे है, ऐसले रुजान आडू दा सेवन कारनल हड्डिया मजबूत हुंदी है, नमबर आठ, चोड़ योड्या फाइदे मंद जेकर तो हड़ी चमडी खोशक है ता आड़ू दे पेस्ट नू चेरे ते दास मेंट तक रगड़ो फिर थोड़ी समय बाद चेरत ता जे पाणी नाल तोलो इस नाल तो हन्नू फाइदा होवेगा जेकर तो हन्नू साधिया वीडियोस वदिया लग दिया ने त जादा तो जादा लाइक शेर ते चैनल नू सब्सक्राइब करना बेलकुल वीना पुल्यो